आज से करीवन 15 साल पहले जहां पर मैं बरात लेकर के आया था मीतु को लेने के लिए यहां से चड़कर के गई थी बरात कोयल कितनी सुंदर लग रही है ना कितनी सारी कठेली कठेल हैं यहां पर यह देखें इतनी बड़ी-बड़ी कठेल हैं पानी भी भरावगा है यहां पर कितना सुंदर लगता है ना चम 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 चारतरब यह देखें ताले ही ताले ही यह अधिया यहां की सबसे पेवरेट चीज है जो यह क्या बोलते हैं इसको सौन अलूआ तो प्राइब करें तो अधिया अधिया है किस समय सुबए के बज़े चैब और चैब आपको वीडियो में बने रहना आगे बताएंगे कि हम लोग कहां जा रहे हैं देखिए बहुत खुस्भी है आप उस्ट प्रूबी था जाए बहुत आप कि दोस्तों हम घर से तो निकल आये हैं तभी हम रस्ते में खड़े हुए और जहां पर हम जा रहे हैं दोस्तों वहां पर जितने वी सहर मिलेंगे न हमें रस्ते में तो दोस्तों उन में से दो तीन सहर हैं जिन में से कि उनकी कुछ फेमस चीज है आप खुद जब मैं आपको बताऊंगा तो आप खुद जो पहचान जाओगे कि वह कौन सा सहर है तो अब नहीं भर से तो निकले हुए हमें पांच मिनिट हो सहर हैं अब ही हम रस्ते में चल रहें और हम रस्ते में आपको दिखाते चलेंगे कि कौन सा सहर पढ़ता है पहले एक वार वह चीज जो मैं आपको वांकी कोई बैसल्टीज है जो फेमस जो चीज है सौरी वांकी वह हम आपको अगर दिखाएंगे तो आप खुद पहचान जाओगे आप गैस करना के वह कौन सा सहर है ठीक है दोस्तों अगर आप यहां के लोकल हो तो आप पैंचान जाओगे अगर आप यह वीडियो अगर कहीं बाहर के कोई भाई देख रहे हैं तो मैं आपको खुद बता दूंगा तो ठीक है दोस्तों जर्नी को करते ही स्टार् अच्छा लगे तो एक बार लाइक जरू और वीडियो अच्छा लगे तो दॉस्तों चलते हैं रश्ते में देखाते हैं आप गैस करना कौन-कौन साहल है ठीक है दोस्तों इडिकिए दोस्तों रस्ते में यह 94 फी रस्ता है परकर्मा देख ऑब बाबा देखिसर देन?" सब यह यहां की सबसे फेवरेट चीज है जो यह क्या बोलते हैं इसको इसको बोलते हैं सौन हलुआ यह किस चीज से बनता है यह चीनी से बनता है अच्छा चीनी बेसन मैदा और सम्तिंग कितने रुपे के लोगा है मतला हो डिफरेंट के मैं अगर यहां के लोकल है तो आप जानते होंगे जिसको अलुआ बोलते हैं अदरवाइस पाहर के तो मैं बता देता हूं आपको यह सौन ज़ूआ है यह जगह है जो इसको बोलते हैं राया अब यह सबसे लिए जो चीज है वह बिजाइब ना किसना नंबार जाम लग रहा है एक दो गटे खड़ा किड़ा हूँ एक दो गटे खड़ा हूँ एक बास दर से निकाले हूँ बस नहीं ही निकाले हूँ कि अग्या फाटक बंद नहीं है फाटक तो फुला मिला है कि दोस्कों अब इस समय जहां पर मैं खड़ा हुआ हूँ यह जो मेरे पीछे आप देख रहे हैं यह है मेरा जिला जो डिस्टिक आप सब लोग जामते हैं अभी मैं आपको दिखांगा यह देखिए यह जो पीछे जो आप दोड़ देख रहे हूँ यह आ गया नीतु गाइए इसका जो है गाहा आचिपा है मतलब गाहां नहीं इसकी जो डिस्टिक है वो डिस्टिक लग चुकी है यह यह देखा हुआ है दोस्तों अब हम आ चुके हैं इस समय यह एक इंगलास के पास में एक बाग है जिसको बूनते हैं ताउबाग चलिए यहां देखिए आम के देखिए कितने सारी पेड़ लगे हुए हैं बहुत बड़े-बड़े पेड़ हैं काफी है मीत हुजा रही है आम चुरानी के लिए चलिए एक बार तार लगा रहते हैं अबर और अब नामने पना है इता है कि इस चल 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 यह देखिए दोस्तों इस पेड़ पर आ रहें का को कुऊन्दा यह देखिए यह च्छोटे-च्छोटे से जो है यह करों कभा बूलते अपके जो तो यक क्या बोलते हैं एक बार बताना और दिखर पार अम्रूद भी आज्डाने और यह साइद को बताना एकवार ये देखें कितनी साथ कठयल इपकरी कठयल हैं देखें पीड नीचे से स्टार्ट हो गई हैं अदिखें उस पेड़ पर भी है यह देखें दोस्तों कितनी बड़ी बड़ी कठयल है इंविका यह देखिए कितनी सारी कठेली कठेल हैं यह देखिए यह देखिए हाँ कितनी सारी कठेली कठेल के अब यह बहुत छोटी है एक होगी करीबन चार-पांच किलो की हाँ फिर हो जाएगी काफी बड़ी हो जाएगी यह तो रही सीता फल लौकी यह पालक है अच्छा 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 यह देखिए दोस्तों यह मूली की मूली बता रहे हैं इनको अच्छा यह संत्रे का है यह देखना बैठ जादिक नहीं तो फूल भी यह देखिए दोस्तों यह संत्रे का पेड़ है इस पर अभी फूल आ रहे है और फल भी आ रहे है और चोटा सा एक संत्रा भी आ रहे है बहुत चोटा सा है यह तोरे ही लगा रहे है आप तोरे ही जो है यह पंजाब की है अच्छा यह भीया बता रहे हैं पंजाब सेन का लड़का लाया है तोरे का जो बीज है यह तोरे का यह तोरे का यह देखिए दोस्तों अब मैं दखाता हूँ आपको इसी बाग में केले का पेड़ देखिए यह है केले का पेड़ और काफी बड़ा चोटे से केत में बग्यावी कितनी सब्जी है सब्जी में फल भी है यह देखिए केले पर केले भी आ रखें यह देखिए आप देख रहे हैं केला केले आ रखेंगे हाथ तो नहीं आ पाएगा यह देखिए पानी पानी भी भरा हुआ है यहां पर कितना सुंदर लगता है ना जो गाओं यह समर लगी विए दोस्तों यह रस्ते में एक छोटा सा एक बाग पड़ा था जो अलीगर डिश्टिक के अंदर आता है इंगलास के पास में अब दोस्तों यह कैसा लगा यहां पर यह बताना आप जो हमें आप कौन सा पेड़ आपको अच्छा लगा किसका क्या नाम आपके यह जो बोला जा यह नहीं मिलती है चलिए अब सीधा आपको वहीं लेकर के चलते हैं दोस्तों जहां पर हम आएं यहां पर हर दुकान वाले पर दिसमें लिखी रहीगी चम चम वाले चम चम आपको दिखाता हूं पर कैसी मिठाई होती है तो पूछ के आई कि क्या रेट है चम चम हाँ पर आपको आपको कैसी होती है चम चम वाले चाहां जहां भी जहां तक आपकी लिखा जाएगी पर यह देखें चम चम किष्णा चम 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 यह सब चीज लिखी होता है जो अलीगर्ड डिष्टिक के अंदर जो इंग्लास है इंग्लास के अंदर सबसे चीज है वो है चमचप अब बाकी के आप कई से जो देख रहे हैं अगर वहापर इसको क्या बोला जाता है वो आप मेरे को कॉमेंट करके जगूर बताना है की सभी जभा है हम है अजारों में अब की कमी जरा है अब है जो है वो समा है तुम्हेरे सबीत और अब है जो है वो समा है तुम्हेरे सब एंसे जीत अब चाहे जिन्दगी यह चाह बड़ भया है हम अपने गाम से यही आते पूजा करने दोस्तों आज से करीवन 15 साल पहले जहां पर मैं बरात लेकर के आया था लेने के लिए अलीगड में वह मैं आपको जगे दिखाता हूं कि जहां पर मैं बरात लेकर के आया था वह गली दिखाता हूं यहां दोस्तों यहां से चड़कर के गई थी बरात और इस गली में आगे थोड़ा सा वह आप जो देख रहें ने बिल्डिंग वहां पर एक मैरे जहूं में क्या नाम का ठूम पिल्डियामे अभी मेरे जहूं का नम उसमें जो मेरी बरात करें दोश्टों मैं आपका दίας चीज दिखाता हूं कि मैं यहां पर तालों की फैक्ट्री यह ठीधी अभी एक॥ च्छोटी सी सुवह सुवह का समय के दुकान खुषी टौछे हैं अभी आप चलिए आप नहीं है हरीपटली किया रपोदिद्ध सॉफ्ल लेकर करम पक्रीक Mate mara परकार के बड़े प्रकार के बड़े चोटे सब परकार के ताले उनके खुद के अली गड़ की मैनि फ्रक्टर डू ते यह पर इस सारे इसारे एक थाइड आपका नाम क्या कुंइध गोयर अर्थ कुन्मी भाइत आलेवाले क्यों। परे जो दोखिए! मुझरी पेट झाल दोखिए! मुझरी टोखिए! प्तरज जोग डाव और उब आल मुझरी डाव सबक्षा नोखिए ।ॉ। टेड शियू एक मख्यारी तरगा देशूपा इस ही ड़ोगन में सिदेश दो फृटा आपका की अगिछे गाले बार ने खाले जो है है देश ब्रहिव सी जबा है ओम है आजारो मैं अब खीमें जरा है हर चीश खास है अब है जो है वसमा है तुमरे सखी टूरबा है से जी अब चाहे जंदगी रेकर फ्राइड करने हैं तो वह झूज रहे कि तो रभा है तो आफेएबाहanie दोस्तों मौसम हो गया खराब बहुत तेज देख लेगी है बारिस बीजली जो है बहुत तेज चमक रही है और हम यहां एक के घर में जो है खड़े हो गए यहां पर मैं और नहीं तो बहुत तेज मौसम खराब दोस्तों एक के घर में हमें रुखना पड़ा बारिस के कारण 32 बारिस हो रही थी सामने रोड पर मैं आपको दिखाता हूँ बहुत बेंकर बारिस हो रखी है तो हमें किसी की घर पर रुखना पड़ा और इसके बाद में जब बारिस थमी तब हम जाकर के अपने घर पर पहु कुछ सम्ट